स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब करो और बेल आइकन प्रेस करो। इससे नेक्स्ट लेक्चर आपके पास सबसे पहले जाएगा और शेयर करके अपने फ्रेंड्स को भी हेल्प कीजिए। चलिए फिर अभी इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। Welcome to the next session. In this session, we are going to start our machine drawing section. Before starting machine drawing section, हम लोगों को देखना होगा शीट्स और Title blocks के बारे में। जैसा कि आप जानते हो कि हम ड्राइंग बनाने से पहले हम लोगों को शीट लेआउट जानना जरूरी होता है, क्योंकि हमें ड्राइंग किस पर बनाना है, शीट के अंदर बनाना है या फिर शीट के अंदर ही ड्राफ्ट करना है पूरी तरह से। हालाँकि AutoCAD में ये सिस्टम नहीं है कि बाबा आपको जबरदस्ती शीट पहले बनाना होगा तभी आप ड्राइंग बनाइए, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप अपना कस्टम साइज, आप अपने स्टैंडर्ड साइज जो होता है हमारा, ये देख सकते हैं आप, BIS के द्वारा जो हम लोगों को मिला है, Indian standard, bureau of Indian standard, तो ये कुछ साइजेस दिए गए हैं जिसका हम इस्तेमाल करते हैं अपने ड्राइंग्स को प्रिंट करने के लिए। ठीक है, sizes of drawing sheet as per BIS, bureau of Indian standard. तो दो साइजेस यहां पर दिए गए हैं, एक तो होता है हमारा अनट्रिम्ड साइज और दूसरा होता है ट्रिम्ड साइज। इन दोनों में डिफरेंस ये होता है, सपोज एग्जांपल आप ले लीजिए ए फोर साइज का, ओके, जिसका हम रेगुलरली यूज करते हैं, और ए थ्री का, ठीक है। तो जब भी हम लोग मार्केट से कोई शीट खरीदते हैं तो एक्चुअल साइज उसका ये होता है, ओके, इसको बोलते हैं अनट्रिम्ड साइज, और ये हम ट्रिम्ड साइज एग्जैक्टली हमारा इसको बोलते हैं। ये अनट्रिम्ड, ये ट्रिम्ड साइज हो गया। तो क्या होता है अनट्रिम्ड और ट्रिम्ड साइज, अभी मैं आपको बना के बताता हूं, ठीक है। तो फिलहाल के लिए हम लोगों को BIS को ही फॉलो करनी है और हम जो भी शीट्स लेआउट बनाते हैं वो सब BIS के अकॉर्डिंग होता है, ठीक है। तो मैं एग्जाम्पल A4, A3 का ले लेता हूं दो, बाकी हम लोग उसी को आधार मान के बाकी का काम भी कर सकते हैं। हालांकि A5 हम लोग नहीं बनाते हैं। A4, A3, A2 depend करता है कि आपका प्रोजेक्ट का साइज छोटा है या बड़ा है। जैसे कि आप इसको देखेंगे तो इसमें कितने कंपोनेंट्स हैं, चार पांच कंपोनेंट एक शीट में डाला गया है, और डिपेंड करता है how many components we have, है ना, और उस कंपोनेंट का साइज क्या क्या लिया गया है, तो उसके हिसाब से हम लोग क्या करते हैं, शीट का साइज़ लेते हैं। फ़िलहाल के लिए हम A4 को ही टारगेट करेंगे और A4 और A3 को टारगेट करेंगे, ओके। तो चलिए फिर यहाँ से हम अपने ड्राइंग शीट को तैयार करते हैं मशीन ड्राइंग बनाने के लिए, ओके। तो यहाँ पर मैंने लेयर्स बना लिए हैं, आप लोगों को पता ही होगा कि हम लेयर्स को कैसे बनाते हैं, ठीक है। नहीं तो हम इस मशीन ड्राइंग में एक बार और बता देंगे आपको। जैसा कि आप देख पा रहे हो ये हमारा अनट्रिम्ड शीट है, ठीक है। अनट्रिम्ड शीट का साइज क्या दिया हुआ है A4 के हिसाब से 280 सॉरी 240 बाय 330 का एक साइज दिया गया है। ये होता है अनट्रिम्ड साइज जो हम मार्केट से खरीदते हैं, ठीक है। उसको हम लोग अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इतना तो हम साइज बना ही लेंगे, उसके अंदर ही हमें क्या करना है, ड्राइंग करनी है। देखिए अभी एक शीट बनाते हैं A4 के हिसाब से, ठीक है। तो चलिए ये एक्चुअली 240 बाय 330 का लिया गया है। तो चलिए एक मैं रेक्टेंगल ले लेता हूं, है ना, और यहां से हम लोगों को क्या करना है जरा गौर से देखिएगा, कितना है 240 330, ओके, 240 टैब 330। और याद रखिए ये जो डायमेंशंस दिए गए हैं ये बिल्कुल भी एमएम में है, ठीक है। मेक श्योर आपका यूनिट जो हो वो एमएम में होना चाहिए। तो जैसा कि आप देख सकते हो यू एन इंटर करके हमने इसको चेक कर लिया है। प्रिसीजन वगैरह इतनी कोई जरूरत नहीं है। एक तो ये हो गया हमारा पोर्ट्रेट, और अगर लैंडस्केप लेना होगा तो आप इसको कॉपी कर सकते हैं यहां से और इसको आप रोटेट कर सकते हो, ठीक है। तो ये हमारा लैंडस्केप हो गया। तो दोनों ही सही है, डिपेंड करता है कि आप आ, कौन सा कैसे प्रिंट आउट करने वाले हो और आपका कंपोनेंट्स का ओरिएंटेशन कैसा है, तो उसके हिसाब से आप लैंडस्केप लेना है कि पोर्ट्रेट लेना है आप डिसाइड करते हो। आई बात समझ में? तो चलिए मैं अभी फिलहाल क्या कर लेता हूं, मैं अभी फिलहाल पोर्ट्रेट ही लेता हूं, सॉरी लैंडस्केप लेता हूं, पोर्ट्रेट को हटा देता हूं। ये हमारा अनट्रिम्ड शीट हो चुका है। अब एक और काम हमें करना है, देखिएगा ये हमारा है trimmed sheet, actually you can see here trimmed sheet. तो ट्रिम्ड शीट हम क्या करेंगे, तो 210 बाय 297, ओके। आप चाहो तो एक और ले सकते हो, हमारा ट्रिम्ड शीट ले लेता हूं 210 210 mm टैब 297 mm, आप ऐसे ले सकते हो। और बाद में हम क्या करेंगे, इसको रोटेट कर लेंगे, ठीक है।
आप इसको सेलेक्ट कीजिए, मूव कीजिए और इसके सेंटर से उठाइए और जाके आप इसके सेंटर में रख दीजिए। तो ये हमारा क्या हो गया है, ट्रिम्ड शीट। एक्चुअली मैं सबका भी नेम लिख दूंगा। And this is your trimmed sheet. Okay, ये जो होता है वो हमारा अनट्रिम्ड लाइन होता है। मे बी कभी-कभी बाजार से खरीदते वक्त ये गलत भी होता है। याद रखिएगा हमारा शीट जो होना चाहिए वो एंगल इधर से इधर तक 90 डिग्री का ही होना चाहिए। रिमेंबर that, यानी परपेंडिकुलर होना चाहिए, इधर से भी, इधर से भी और इधर से भी और इधर से भी। कई बार ऐसा होता है ये 90 डिग्री का होना चाहिए और आमने सामने के लाइंस हमारे पैरेलल होना चाहिए, तभी जाके आपका शीट काम करने के लिए तैयार होगा। आई बात समझ में? तो फिलहाल मैं इन सारे डायमेंशंस को आ, साइड कर देता हूं या डिलीट कर देता हूं। ओके, ये हमारा अनट्रिम्ड हो गया, ये हमारा ट्रिम्ड हो गया, ठीक है। और ये जो है हमारा, इसको आप मार्जिन बोल सकते हो, ये जो स्पेस बचा हुआ है उसको आप मार्जिन बोलते हो। आई बात समझ में? एक और काम हमें करना है, ठीक है, बॉर्डर लाइन हमें बनाना पड़ेगा जो कि 10-10 mm का होता है। आप चाहो तो इधर से 10, इधर से 10, इधर से 10 और इधर से आपको 40 mm लेना चाहिए। देखते हैं कैसे करना है। सो मैं यहां से ऑफसेट ले लेता हूं, 10 mm एंटर कर दिया और याद रखिए मैं इसको पकड़ के ऐसा ले लिया। लेकिन कई बार ऐसा होता है इस साइड से यानी लेफ्ट साइड से हम लोग 40 mm रखते हैं, ये you can see. ये क्यों होता है? क्योंकि जब आप कोई प्रोजेक्ट बनाते हो तो हो सकता है बाबा उसको स्पाइरल बाइंडिंग की जरूरत पड़े या फिर स्टेपल करने की जरूरत पड़े, ठीक है। तो इस साइड में स्पाइरल बाइंडिंग कर, करने के लिए ये जगह छोड़ी जाती है। लेकिन आजकल क्या हो गया है, हम लोग फोल्डर्स ले लेते हैं, ठीक है। तो फोल्डर्स अगर आप यूज कर रहे हो तो हमें ये 40 mm छोड़ने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। दरअसल आप चाहो तो यहां से ये 10 mm का ले सकते हैं और यहां से यहां तक हमारा एक्चुअली 40 mm का होता है, बट डिपेंड करता है कि बाबा आप किस जगह पर इसको स्टोर करने वाले हो, ठीक है ना। तो यहां पर हमने 10-10 mm का ले लिया है। हालांकि यहां पर अगर आप आ, होता है ना फोल्डर जिसमें लेमिनेटेड प्लास्टिक का कवर होता है, ठीक है, तो अगर आप उसमें इस शीट को रखने वाले हो तो हमें ये 40 mm रखने की जरूरत नहीं है। तो आप क्या कर सकते हो, इसको हटा दीजिए और यहां से आप क्या कर लो, 30 mm उधर सरका दो, ठीक है। तो इससे होगा ये कि बाबा हमारा स्पेस थोड़ा बच जाएगा और एक शीट में हम ज्यादा से ज्यादा ड्राइंग बना पाएंगे। आई बात समझ में? ये तो हमारा हो गया है। अब देखिएगा किसको किसको हम क्या-क्या कहते हैं, जरा हम उसको लिख देते हैं, ठीक है। यहां पर देखिए कोई हमारे वन सेकेंड अब देखिएगा एक और चीज़ है, इसको आप बॉर्डर लाइन में कन्वर्ट कर दीजिए। हमें ये बॉर्डर लाइन है और इसकी थिकनेस थोड़ी सी ज़्यादा होनी चाहिए एक्चुअली। ये आप देख सकते हो, ये हमारा बॉर्डर लाइन। आप चाहो तो इसका कलर जो है यहाँ से बाय डिफ़ॉल्ट डार्क या वाइट रख सकते हैं। ठीक है, तो ये हमारा बॉर्डर लाइन हो चुका है। आप जैसा कि देख पा रहे हो ये हमारा ए फोर साइज का शीट हम तैयार कर रहे हैं। आई बात समझ में? अगर इसका डबल होगा तो ए थ्री हो जाएगा, ए थ्री का डबल होगा तो ए टू हो जाएगा। ये मैं अभी आपको थोड़ी ही देर में बताने वाला हूं, ठीक है। हालांकि जब आप AutoCAD में काम करते हो या इस तरह के कोई भी डिजाइनिंग सॉफ्टवेयर में काम करते हो तो हमारे शीट्स जो हैं वो बने बनाए होते हैं, लेकिन अगर कस्टम शीट्स हमें बनाने हो तो हमें इस फॉर्मूला को यानी इस मेथड को हमें यूज करना चाहिए। हालांकि यहाँ पर लेआउट्स वगैरह दिया गया है, इसके बारे में भी हम बताएंगे आपको, फिलहाल हम इसके बारे में जान लेते हैं, ठीक है। अब ये तो हमारे हो गए हैं। अब थोड़ा सा मैं मार्किंग कर देता हूं। ये हमारा अनट्रिम्ड शीट होता है, ठीक है, अनट्रिम्ड शीट, इसको आप इनएक्यूरेट बोल सकते हो, और ये जो हमारा है उसको आप ट्रिम्ड शीट बोलते हो, ठीक है, ट्रिम्ड शीट, ओके। और ये जो हमारा होता है ये हमारा हो गया मार्जिन, ओके, ये हमारा मार्जिन हो गया, ओके। और ये हमारा मार्जिन लाइन होता है, ठीक है, this is our margin line, ignore spelling, okay, so yes this is our margin line. और यहां से हम इसको कैपिटल कर देते हैं, मार्जिन लाइन। ये हमारा बॉर्डर हो गया, आप बॉर्डर बोल सकते हो, बॉर्डर, ओके, या तो बॉर्डर लाइन आप इसको बोल सकते हो। जो भी हमारे ड्राइंग्स बनेंगे इस बॉर्डर लाइन के अंदर ही बनेंगे, क्योंकि क्या होता है समय के साथ, जैसे कि आप ड्राइंग बना लिए, ड्राइंग में भी बहुत ही कीमती होता है। आप देखेंगे किसी किसी बड़े बड़े कंपनी में तो वो एक ड्राइंग को इतने संभाल के रखते हैं ना, जैसे कोई मतलब बहुत ही कॉस्टली चीज होता है ना जी, क्योंकि ड्राइंग बनाने में बड़ी मेहनत लगती है और हो सकता है मेन ड्राइंग से उस कंपनी का पूरा प्रोडक्शन चल रहा हो, ठीक है, तो उसको वो बड़े ही सहेज के रखते हैं एकदम सिक्योरिटी में। और किसी कंपनी का ड्राइंग जो है वो उसकी खुद की प्रॉपर्टी होती है, उसको कोई अगर चोरी करता है या इलीगली यूज करता है तो उस पर लीगल एक्शन भी हो सकता है, ठीक है। तो ये ड्राइंग जो भी बनाया जाता है वो बड़ा ही कीमती होता है, याद रखिएगा। तो कभी-कभी क्या होता है, ज़्यादा दिन रखने के कारण, प्रिंट आउट रखने के कारण साइड साइड से फट जाता है, ठीक है। तो अगर फटेगा तो साइड साइड से फटेगा, बीच में हमारा ड्राइंग बिल्कुल भी सेफ रहेगा। तो इसीलिए हमें क्या करना होता है, ये मार्जिन्स जो हैं हमने उसी के लिए छोड़ा हुआ है कि बाबा फटेगा तो इतना फटेगा, और अगर इसके अंदर फट गया तो समझ लीजिए कि किस्मत खराब है, ओके। तो ये हमारा एक ए फोर साइज का, यानी ये हमारा साइज है, और इसके अंदर हमें टेन टेन एम एम का ऑफसेट लेना है। ये हमारा हो चुका है। अब बात कर लेते हैं जरा सा Title block की। तो Title block एक ऐसा चीज होता है जिसमें उस ड्राइंग के बारे में सारे इंफॉर्मेशन दिया होता है, जैसे किसने बनाया है, कब बनाया है, इसको किसने पास किया है, ओके, अप्रूव किया है, किस डेट में किया है, और शीट की साइज वगैरह क्या है, और जो ड्राइंग बनाया गया है वो किस मेथड से बनाया गया है। यानी जो हम लोग हम लोग पढ़ते हैं ना, फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन मेथड से बनाया गया है या थर्ड एंगल प्रोजेक्शन मेथड से बनाया गया, तो उसका एक साइन भी हमें यहाँ पर देना पड़ता है। दरअसल अगर मैं एक बात बताऊं तो इसका कोई स्टैंडर्ड साइज ऐसे BIS डिफाइन नहीं करता है, क्योंकि आ, किसी शीट में या किसी ड्राइंग में ज़्यादा इंफॉर्मेशन हो सकता है, किसी शीट में कम इंफॉर्मेशन हो सकता है। तो ये थोड़ा सा फिक्स साइज रखना Title block के लिए ये थोड़ा सा आ, सही नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आपको डालना ही हो तो हम लोग इसको फॉलो कर सकते हैं। देख लीजिएगा, ये 190 mm बाय 65 mm का ये हमारा Title block, ये जो साइज है एक्चुअली A4, A3, A2, A1, A0 हर एक के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए हम इस Title block को भी बना लेते हैं, और जैसा कि आप देख पा रहे हो 190 बाय 65 का हम लोगों को लेना है। तो आप यहां से क्या कर सकते हैं, सबसे पहले आप क्या कीजिए, इसको एक्सप्लोड कीजिए, ठीक है। O for offset 190 enter, आप यहां से लेफ्ट साइड में ले सकते हो और इधर से आप 65 में ले सकते हो। आप अगर देखेंगे तो यहां पर पता चलेगा कि भाई ये तो Title block ही पूरा कवर कर लिया है, ठीक है। अब टी आर डबल एंटर करके इसको और इसको हटा दीजिए। दरअसल ये साइज ही हमारा ए फोर का है, तो इतना तो लगेगा ही लगेगा, ठीक है। अब जरा गौर कीजिएगा इस ड्राइंग में क्या-क्या दिया गया है। तो पहले हमें 20 mm का ले लेना है, ओके, ये हम 20 mm ले लेते हैं, ठीक है। तो आप क्या करें, ऑफसेट लें, 20 इंटर कर दें। आप यहां से इसको पकड़ें, 20 mm का हो गया, टी आर डबल इंटर कर दीजिए।
फिर अगला स्टेप क्या होगा, फिर सेवन सेवन, आप यहाँ से कितने बार लेना है, एक दो तीन चार पाँच, ओके। तो आप इसको ऑफसेट ले लेंगे, ऑफसेट, ऑफसेट डिस्टेंस हम लोग सेवन ले लेते हैं, इंटर कर देते हैं, ठीक है। और इसको सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको मल्टीपल का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आप इस पर क्लिक कीजिए, one two three four five, okay. और जो बच गया है वो हमारा ये रहेगा, ये जो ऑप्शन है, ठीक है। तो आप चेक करके भी देख सकते हो। यहां से आप देखिएगा डिस्टेंस, तो आप इधर से ये देखो दस का हो गया, फिर आप यहां से जाते हो, ये बाकी का सब सेवन सेवन का होगा, तो आप इसका इस्तेमाल कर पाएंगे, ओके। Now what, आप देखिए यहां से फिफ्टीन, ट्वेंटी फाइव एंड ट्वेंटी ले सकते हो। तो आप यहां से ऑफसेट लीजिए, पहले तो हमें फिफ्टीन लेना है, इंटर, आप इसको सेलेक्ट कीजिए, ये हो गया। दूसरा क्या है, ट्वेंटी फाइव है, तो आप यहां से ट्वेंटी फाइव ले सकते हो, twenty five and last one twenty का आप ले लीजिएगा, ओके। और बाकी का जो भी है हमें ट्रिम करना है, टी आर डबल इंटर, इसके ऊपर ये साफ, इसके ऊपर ये साफ, और यहां से ये सब भी साफ हो जाएगा। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो हमारा Title block ऑलमोस्ट बनके तैयार हो चुका है। अब यहां पर 10 बाय 10 का एक और ले लेना है और ये 25 लेना है, ऑफसेट ले लेता हूं 25 इंटर, आप यहां सेलेक्ट कीजिए और ऐसे ले लीजिए, ठीक है। टी आर डबल इंटर, इसको डिलीट कर देता हूं और यहां से पकड़ के एक लाइन आप ले सकते हो, और नहीं तो ये जम नहीं रहा है तो आप क्या कर सकते हो, M A for match property, दोनों को मैच कर देते हैं। तो here we have created A four size of sheet, you can see, आप इसको सेव कर सकते हो, ठीक है। आप अपने हिसाब से इसमें कोई भी इंफॉर्मेशन फीड कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि आप यहां पर लिखना चाहते हो, क्या लिखना चाहते हो, जैसा कि आप देख पा रहे हो यहां पर नेम हो गया, या यहां पर खाली भी छोड़ सकते हो, डेट हो गया, है ना, डिजाइंड बाय राहुल कुमार, किस डेट को किया, दस दस ट्वेंटी ट्वेंटी, ड्रॉन, है ना, checked, standards, approved, drawing number कौन सा है, शीट नंबर कौन सा है, तो ये जो भी चीजें आपको टाइप करना होगा यहां पर आप टाइप कर सकते हो। आई बात समझ में? और किस कंपनी का है तो यहां पर आप नेम ऑफ द फर्म यानी कंपनी का नाम भी आप डाल सकते हो। आई बात समझ में? ये देखिएगा यहाँ छोटा सा आपको यहाँ जो दिया गया है वो थर्ड एंगल प्रोजेक्शन मेथड का सिंबल दिया गया है। अगर फर्स्ट एंगल होता तो ये जो सर्कुलर सर्कुलर है वो राइट साइड में होता, ठीक है, उल्टा हो जाता है इसका। तो यहाँ पे जिसको ड्राइंग थोड़ी सी समझ में आती है तो ये सारी चीज़ें जो हैं मैंने आपको ऑर्थोग्राफिक में बताया है। First angle projection, third angle projection का सिंबल कैसा होता है, ठीक है, तो ये हमें आ, समझ में आना चाहिए। ओके, ये हो गया। अगर आपको फीड करना है, चलिए भाई यहाँ पर आप नेम ऑफ द कंपनी, जैसे कि हम यहाँ पर DigitalCADD Solutions डाल सकते हैं, ठीक है, तो आप यहाँ पर लिख दीजिए। इसके लिए मैं यहाँ से ये बॉर्डर लाइन ले लेता हूँ, या तो फिर टेक्स्ट का इस्तेमाल आप कर सकते हो, ठीक है, या तो फिर यहाँ पर डायरेक्ट आप Title block ले सकते हो। हियर यू कैन सी, आप यहाँ से टाइप कीजिए DigitalCADD Solutions, ठीक है। हालांकि ये एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है। Okay, so solutions, one second, okay now आप चाहें तो इसका साइज यहां से बड़ा कर सकते हैं, five two three whatever value you want. Two का डाल देता हूं, पच्चीस हो गया लगता है ये, इंटर कर देता हूं, या तो फिर आप दस का ले लो, इंटर कर दिया। बहुत बड़ा हो रहा है तो आप इसको छोटा भी कर सकते हैं, या यू कैन सी आप यहाँ से सेवन या सिक्स का ले लें, ठीक है ना, सेवन या सिक्स का ले लें, यहाँ से सेंटर्ड में ले लें, बाद में हम उसको एडजस्ट कर सकते हैं, या यू कैन सी। और थोड़ा सा बड़ा करना है, एट ले लेता हूं मैं, ठीक है। आप इसको यहाँ से, मैं हालांकि multi line text, single line text के बारे में पूरी तरह से डिटेल में समझाऊंगा, you don't have to worry about anything. Okay, underline करना, अंडरलाइन कर दीजिए और यहाँ से ओके कर दीजिए, ठीक है। आप यहाँ से ज़रा सा सरका सकते हैं तो सरका दीजिए। Here you can see DigitalCADD Solutions and we are going to type here Digital India का डिजिटल गुरु। तो टी फॉर टेक्स्ट, यहां पर आप टाइप कर दीजिए डिजिटल इंडिया का डिजिटल गुरु। ओके, तो यहां से हमें टाइप कर देना है इंडिया का डिजिटल गुरु, ओके ना। इसी तरीके से हर एक कंपनी का एक अपना नाम होता है, है ना, और अपना आ, जो भी है टैगलाइन वगैरह होता है उसको ये फॉलो कर सकते हैं। यहाँ से सिक्स सेवन जो भी है आप ले लीजिए। Okay, so as you can see that हमने कंपनी का नाम वगैरह वगैरह लिख लिया है और यहाँ से ओके कर देता हूँ। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो ये हमारा हो गया कंपनी का नाम, और यहाँ से आप टाइप कर सकते हो जितना भी चाहिए। अगर आप यहाँ से सिंगल लाइन टेक्स्ट का भी इस्तेमाल करते हैं, हालांकि मैं इन सारे चीज़ों के बारे में डिटेल्स में आपको समझाऊंगा, बताऊंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो डिजाइन, ड्रॉन जो भी है आप लिख लीजिए। यहाँ से आपको डायरेक्ट इधर से इसके आसपास जाना है और एंगल जीरो रख लेना है। तो आप यहाँ से टाइप कर सकते हो डिजाइंड डिजाइंड। ओके, आप अगर चाहें तो इसका साइज भी कम कर सकते हैं एक्चुअली। बाहर क्लिक कर देंगे, स्किप कर देंगे। आप इसको सेलेक्ट कीजिए और कंट्रोल वन प्रेस कीजिए, तो बाद में हम इसका साइज भी चेंज कर सकते हैं। या you can see height, make it three. Okay, छोटा हो गया ना थोड़ा, तो आप इसी मेथड का इस्तेमाल करके हम उसको ले सकते हैं। यहाँ पर टाइप कर दीजिए और बाद में हम इसको कॉपी कर लेते हैं, इस जगह से उठाएँगे, बाद में हम सिर्फ और सिर्फ मॉडिफिकेशन करेंगे, ठीक है, इसमें सो उतनी बड़ी बात नहीं है। Here you can see, यहाँ पर नेम लिख सकते हो, यहाँ पर डेट लिख सकते हो, इसको ही उठा के हम कॉपी कर लेते हैं और ठीक है, यहाँ पर आप नेम लिख दीजिए, नेम, बाहर क्लिक कर सकते हैं, इसको सेलेक्ट करेंगे, डेट, बाहर क्लिक कर देते हैं, ठीक है। और इसको हम जरा मूव करके सेंटर में ले लेते हैं, इस जगह पर और इस जगह पर, ठीक है। डिजाइंड, और यहाँ पे हो गया हमारा ड्रॉन, चेक्ड, जो भी चाहिए आप यहाँ से ड्रॉन, चेक्ड, ड्रॉन, यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हो, चेक्ड, चेक्ड, अप्रूव्ड भी कर सकते हो। यहाँ पे थोड़ा सा अगर ये यहाँ से आर वी डी कर देंगे तो भी चलेगा। और यहाँ पर हमारा क्या है, अप्रूव्ड स्टैंडर्ड वगैरह जो भी है आप लिख सकते हो किस स्टैंडर्ड में काम किया गया है, टी डी समझ में आ जाता है। तो इस तरीके से हमें ये सारी चीज़ें फिल करनी है। यहाँ पर आप चाहो तो ये डाल दो, है ना, टाइटल कौन सा है, स्केल कितना है, तो ये सारी चीज़ें हम लोगों को उसमें फीड करनी होती है, ठीक है। तो ये तो हमारा हो गया है ए फोर साइज का। अच्छा, एक और चीज़ देख लीजिएगा, मैं इसको कॉपी कर लेता हूं टोटल, या तो टोटल को कॉपी करने की जरूरत हमें नहीं है, मैं बस इसको ले लेता हूं और यहां से कॉपी कर लेता हूं। अभी देखिएगा ये हमारा हो गया ए फोर साइज, यहां से आप ए फोर ले सकते हो, ठीक है। इस तरीके से आप यहां पर डाल दीजिए, this is your A four. अभी ए फोर का मैंने बताया था कि डबल होता है ए टू, तो आप अगर चाहें तो इसी में हम लोग बना सकते हैं, याद रखिएगा इसी में हम लोग बना सकते हैं, ठीक है ना। तो ये तो हमारा बॉर्डर हो गया, यानी आप, अ, ट्रिम्ड शीट रख सकते हैं, this is our trimmed sheet. तो इसके अंदर हमें दस दस एम एम छोड़ देना है और याद रखिए कि इसका हमें बनाना होगा एक और, तो कोई दिक्कत नहीं है। सपोज ए थ्री लेना है तो कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए ये जो ए फोर का था हमारा, ये इसका डबल हो गया है यहाँ पे। ओके, और ये जो है फर्स्ट में चला गया है। तो यही एक सीक्वेंस है। फिर आप देखिएगा तो ए टू में क्या हो गया है, 420 इधर शिफ्ट हो गया है और इसका जो है वो डबल हो गया है इधर। फिर आप यहां पर जाइएगा तो ये जो 594 लेफ्ट साइड में शिफ्ट हो गया है और 420 का ऑलमोस्ट डबल हो गया है। तो ये हमें थोड़ा सा देखना होगा। फिर आप इधर देख, देखिएगा गौर से, ए जीरो में क्या हो गया है, 841 लेफ्ट साइड में शिफ्ट हो गया है और इसका डबल हो गया है। तो ये इसी तरीके से नीचे भी होता है। आई बात समझ में? तो इसको कोई बनाना बड़ी बात नहीं है। अगर आप देख लेते हो, सपोज कर लीजिए कि इसको हम टारगेट कर लेते हैं, जैसे कि मैंने सिर्फ इसको सेलेक्ट किया और कॉपी किया, यहां से मैंने कॉपी कर लिया। ओके, अब यहां लाइन ले लो भाई, कोई इशू नहीं है, आप इसके बराबर भी चाहते हो तो ले लो। और यहां से हमने ऐसा कुछ सिर्फ Title block ही लिया है, हम इसको डिलीट कर देते हैं। तो अब हमें क्या करना है, देखिएगा गौर से, ये ए थ्री का बना रहे हैं हम लोग, तो आप 420 ले सकते हो, ओ फॉर ऑफसेट 420, आपको इस लाइन सेलेक्ट करके इधर क्लिक करना है। और दूसरी बात, आ, 297 जो है वो ऊपर की तरफ आ जाएगा, आप इसको सेलेक्ट कीजिए, 297 ऊपर साइड में हो गया। अब देखिए ये हमारा ए थ्री का साइड हो गया है। अब यहां से आप फिलेट ले सकते हो, एम फोर मल्टीपल ले सकते हो, और इस तरीके से हम इसको वन सेकेंड ट्रिम में जाके आपको ट्रिम का ऑप्शन क्लिक करना होगा, तभी जाके प्रॉपरली हम ले पाएंगे। ये हो गया भैया, हम लोगों का ए थ्री का साइज कंप्लीट हो चुका है। ज्यादातर ड्राइंग शीट आप इसके हिसाब से ही काम करेंगे, ये बहुत छोटा हो जाता है। हाँ, अगर आपका, अम, काम कम है तो आप ए फोर का इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो आप देखिए ए थ्री का कर सकते हो यहाँ पे। और इसका अगर हमने डबल कर दिया, जैसे कि सपोज कर लो कि मैं Title block को, अ, वन सेकेंड, मैं सिर्फ इसको, इसको सेलेक्ट कर देता हूं, कॉपी कर देता हूं। तो अगर मैंने इसको डबल कर दिया, यानी कॉपी कर लेता हूं यहां से पकड़ के यहां तक, तो ये हमारा हो जाएगा ए टू का। और इन दोनों को पकड़ के हमने कॉपी कर लिया अगर, तो इसका डबल हमारा हो जाएगा ए वन का। ये टोटल ए वन का हो गया। ए वन का डबल अगर हमने कर दिया तो याद रखिए ये हमारा ए ए ज़ीरो का हो गया, ठीक है? तो इस तरीके से आप करते हो काम, ठीक है? और इसी तरीके से उसका हाफ़ हाफ़ होता चला जाता है तो हमें ज़्यादा इसके बारे में सोचना नहीं है। तो ये हमारा A3 का साइज़ बनके हो गया है तैयार। आप अगर चाहें तो इसको कॉपी कर सकते हैं, ठीक है? यहाँ से आप कॉपी कर लीजिए जरा सा और यहाँ पे हम टाइप कर देंगे A3 ठीक है? फिर इसका डबल हो जाएगा A2 आप इसी तरीके से शीट बना सकते हो, ठीक है? ये हो गया आपके कंपनी के हिसाब से कस्टमाइजेशन किया हुआ, यानी आपने कंपनी का नाम डाल दीजिए और इसको आप कभी भी सेव कर सकते हो। सेव करके रख लीजिए जब जरूरत होगी, जैसे कि सपोज़ मुझे A3 में अभी प्रिंट आउट करनी है इसमें, तो आपको क्या करना होगा, अपने बने बनाए ड्राइंग को यहाँ पर इंसर्ट करना होगा। आई बात समझ में? और अगर आप यहाँ पे थोड़ा ऑफसेट डालना चाहते हो तो 10-10 का ऑफसेट आप ले सकते हो, ठीक है? बाद में क्योंकि हमें परेशानी नहीं होनी चाहिए, ठीक है? एक्चुअली ऐसा होना चाहिए। F for fillet, M for multiple, आप इसको यहाँ से कनेक्ट कर दीजिए। ये हमारा मार्जिन जो होना चाहिए वो जरूरी है और इसको हम कर देते हैं ट्रिम्ड शीट में, ठीक है? तो ये हमारा हो गया है। कई बार ऐसा भी होता है कि हम लोगों को फोल्डिंग मार्क भी दिखाना पड़ता है यहाँ से, ठीक है, जो कि इतनी जरूरी नहीं है क्योंकि आजकल हम लोग फोल्डर में रखते हैं प्लास्टिक वाला जो होता है ना, हमारा एक सिलेंडर पूरा होता है, तो आप इसमें रख सकते हो। आप चाहो तो कॉपी भी कर लीजिए यहाँ से। ये हमारा फोल्डिंग मार्क्स होता है जहाँ से इस शीट को फोल्ड करना होता है, हालांकि इसकी ज़रूरत आजकल नहीं पड़ती है। तो ये तो हो गया भैया हमारा शीट ए थ्री का। अब इसमें हमें क्या करना है, अपने ड्राइंग को लाना है और उसको हमें प्रिंट आउट करनी है, ठीक है। तो क्या करेंगे हम लोग, देखिए यहां से हमें इंसर्ट में जाना होता है। You can see insert, मैं एक डेमो बता रहा हूं, बाकी का बाद में देखेंगे। रिसेंट ब्लॉक आप जा सकते हो, अगर नहीं तो आप क्या करेंगे, करंट ड्राइंग में जाइए या तो फिर आप खोल भी सकते हो। यहां पर जाके यहां पर आप क्लिक कीजिए और जो भी आप फाइल प्रिंट आउट करना चाहते हैं, चाहे वो मैकेन, ये सपोज कर लीजिए कि इस ड्राइंग को हमें प्रिंट आउट करनी, मैं ओपन कर देता हूं, है ना, और यहां पे डबल क्लिक कीजिए और यहां पे क्लिक कर दीजिए। तो जैसा कि देखेंगे तो ये हमारा आ चुका है। हालांकि इसका साइज काफी बड़ा हो रहा है, नथिंग टू वरी, क्योंकि आप देखेंगे तो ये देख लीजिए बड़ा सा साइज है, नथिंग टू वरी, हम इसको ठीक कर सकते हैं। ऑर्थो को करेंगे ऑफ और हम इसको यहां पर जाके रख देते हैं, ठीक है। जैसा कि देख पा रहे हो ये थोड़ा सा एक साथ होने की वजह से इस तरह से हो रहा है, लेकिन हमें आ, इसके लिए जो होगा ये दूसरा शीट लेना पड़ेगा, यानी इसका डबल लेना पड़ेगा, तब जाकर ये सही बैठेगा। नहीं तो आप इसको रोटेट भी कर सकते हो। तो आपको यहाँ से अगर एक्सप्लोड करना है तो एक्सप्लोड कीजिए। Now it becomes different and it becomes different. तो आप यहाँ से बाद में जाके इसको ग्रुप कर सकते हो, ठीक है। इस तरीके से मैं इसको मूव कर लेता हूँ ज़रा सा। आप चाहें तो इसको थोड़ा रोटेट भी कर सकते हैं, सेलेक्ट कीजिए, रोटेट कीजिए। बाद में हम बताएँगे आपको कि एक्चुअली क्या करना है सो, और उसके कई तरीके भी हैं। तो ऐसे तो बैठ नहीं रहा है भाई। अब हम इसको ऊपर नीचे भी कर सकते हैं, है ना। अंडू कर देता हूं ज़रा सा, और ये हम ग्रुप में कर लेते हैं। इसको आप चाहो थोड़ा सा मूव करके ऊपर की तरफ ले लो, और हम इसको पकड़ के थोड़ा सा इस साइड में ले लेते हैं। या you can see. तो हम लोगों को थोड़ा सा एडजस्ट करना होगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये हमारा बनके हो गया तैयार। और इस ड्राइंग के हिसाब से आप देख पा रहे हो कि इसका जो टेक्स्ट का साइज है वो काफी कम है, ठीक है। तो हमें डी फोर डायमेंशन स्टाइल में जाना होगा और मॉडिफाई में जाना होगा। फिट में जाके, फिट में जाने के बाद आप इसका स्केल जरा सा तीन गुना कर दीजिए और यहाँ से ओके कर देते हैं। जरा देखते हैं, देखिएगा इसका स्केल थोड़ा ज़्यादा ही बड़ा हो गया। D four dimension style modify, इसको टू, टू टाइम्स कर देता हूँ। Okay, now it is looking better. So you can see हमने उस ड्राइंग को इंसर्ट कर दिया है अपने इस शीट में। और इस शीट का साइज क्या है, अगर आपको कुछ डिटेल्स डालना है तो यहां पर आप कुछ लिख सकते हो। हियर यू कैन सी हमने इसको पूरी तरह से ले लिया है, प्रॉपरली आ चुका है हमारा, ठीक है ना। अब आप चाहते हो इसको प्रिंट आउट करना, तो एक और मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा। दरअसल ये सारे लेयर्स में देखिएगा आप, तो ये हमारे ड्राइंग्स जो हैं वो येलो येलो है, और अगर आप इसको आ, यहां से देखिएगा ये ड्राइंग का कलर जो है थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं ताकि व्हाइट बैकग्राउंड में देखने में परेशानी ना हो। जैसा कि आप देख पा रहे हो जितने भी येलो थे उसको मैंने ब्लू कलर में कन्वर्ट कर दिया है। और हमारे डायमेंशन के जो कलर्स हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हो this is the dimension colour, तो इसको आप क्या कर लो, थोड़ा सा डार्क में ले लो। अभी तो नहीं दिखेगा, बट अगर मैं इसका बैकग्राउंड कलर व्हाइट कर दूं, जैसे कि ओ पी फॉर ऑप्शन और यहाँ डिस्प्ले और कलर्स में चले जाइए, तो यहां से अगर मैं व्हाइट कर दूं तो देखिएगा ये कितने क्लीन नजर आ रहे हैं, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपको कन्वर्ट कर लेना है। और आप इसका भी कलर जो है ट्रिम्ड का, इसको भी आप जरा सा डार्क कर लीजिए। सो नथिंग टू वरी, ये हमारा पूरी तरीके से परफेक्ट हो चुका है। अब आप हम इसको प्रिंट आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो है हमारा एक्चुअली इसके साथ ये मैच हो गया है। अभी वन सेकेंड, अच्छा ठीक है, कोई इशू नहीं है। अब हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको प्रिंट आउट कर सकते हैं। तो प्रिंट आउट करने के लिए बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन मैं आपको सबसे शानदार, सबसे इजी मेथड बताता हूं, है ना, जिसके लिए कुछ नहीं करना होता। ये साइज क्या है भाई, ए थ्री का है, ए थ्री का लिया है ना हमने। आप यहां से चेक भी कर सकते हो, जैसा कि आप यहां से यहां तक जाइए और जरा चेक करके देखिए। वन सेकेंड, मैं डायमेंशन वाला यहाँ पर देखिएगा तो डायमेंशन का एक लेयर बनाया हमने और पूरी तरह से आप देखेंगे 120, यहाँ से 297, तो ये सारी चीजें हम लोगों को ज़रा दिखा देनी चाहिए ताकि आपको अगली बार बनाने में किसी तरह का कोई परेशानी ना आए, ठीक है। तो आप कोशिश कीजिएगा, ज़्यादा ये टफ नहीं है, बट अगर याद नहीं रहेगा तो छोटी से छोटी चीज़ भी टफ लगने लगता है, ठीक है। So always remember the parameters. हालांकि ये कोई फिक्स नहीं है कि बाबा यहाँ सेवन ही लेना है, ठीक है। तो बस कोशिश कीजिए जितनी रिक्वायरमेंट है वो आपके पूरी तरह से डिटेल्स यहाँ पर दिख जाए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। आपको यहाँ टोटल के टोटल दिख चुके हैं, ठीक है। इस तरीके से आप दिखा सकते हैं। यहाँ से मैंने यहाँ तक भी दिखा दिया, इट्स लुकिंग वेरी नाइस. और यहाँ से मैंने यहाँ तक भी ले लिया, दैट इज टेन, एंड बचा हुआ जो रहेगा वो टेन का ही रहेगा। आप यहाँ से टोटल इसका दिखा दीजिए। तो इस तरीके से आप एक शीट बना सकते हो और बाकी का सब बराबर है, ठीक है। ओके, नाउ सी यहाँ पर जो भी सिंबल्स वगैरह हैं आप डाल सकते हैं। दरअसल हम आपको ड्राइंग बताने के बाद ये Title block कैसे क्रिएट करना है, टेबल से भी हम लोग इस तरह के Title block को क्रिएट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ सारे इंफॉर्मेशंस होते हैं। आ एक ड्राइंग का जो Title block होता है उस ड्राइंग शीट के बारे में पूरे इंफॉर्मेशन बताता है। All dimensions are in M M, drawn by, checked by, approved by. देखिए जो हमने बनाया है उससे ये थोड़ा सा अलग है, ठीक है। तो ऐसा घबराना नहीं है, है ना। आपने जरूरत के हिसाब से ये चेंज होता है, याद रखिएगा। स्केल इसका वन रेशियो वन है, ठीक है। कौन सा पार्ट नंबर बना रहे हो या फिर असेंबली बना रहे हो तो इसका पूरा डिटेल्स हमें बनाना होता है। हालांकि मैं आपको ये ड्राइंग्स भी बना करके दिखाऊंगा तो आपको चिंता बिल्कुल भी नहीं करनी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं जरा सा दूसरे, एक और छोटा सा मैं ड्राइंग यहां इंसर्ट करना चाहता हूं।
सो नथिंग टू वरी, हम लोग कभी भी कितने भी ड्राइंग शीट, शीट में इंसर्ट कर सकते हैं और प्रिंट आउट कर सकते हैं। तो यहाँ मैं फिर से इंसर्ट में जाता हूँ, रिसेंट ब्लॉक में जाइए और यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है ताकि आप अपने बनाए हुए फाइल को खोल सके। सपोज ये छोटा सा एक ड्राइंग है, आप चाहो तो इसको कैंसिल कर दीजिए, छोटा सा ले लेना है तो ले सकते हो। ये तो बहुत सारे ड्राइंग्स हैं, इसको ले लेता हूँ और यहाँ से मैंने डबल क्लिक किया और यहाँ पर आप कहीं पर भी क्लिक कर दो, जैसा कि आप देख पा रहे हो ये हमारा आ चुका है। एक्चुअली इसमें दो दो हैं, दो तो बैठेगा नहीं, तो हम क्या करेंगे, इसको एक्सप्लोड कर देते हैं। फिलहाल आप क्या कर लो, मैं इसको ही या फिर इसको ही ले लेता हूं। या you can see, आप इसको पकड़ के यहाँ पर रख दीजिए। इट्स लुकिंग लार्ज, ओके ना, सो बड़ा ही लेंदी हो गया है। थोड़ा सा आप चाहो तो इसका स्केल छोटा भी कर सकते हो, उसके बारे में भी हम बात करेंगे, है ना। और नहीं तो मैं या यू कैन सी थोड़ा सा आप सरकाना चाहें सरका सकते हैं और इस डायमेंशन को पकड़ के एक्सप्लोर कीजिए ज़रा सा, ताकि हम इसको थोड़ा सा सरका पाएँ। ये तो कम्प्लीटली ब्लॉक है एक्चुअली, ठीक है, देख लेते हैं। अगर जगह मिली तो हम इसके हिसाब से भी काम कर लेंगे, ठीक है। इसको ले लेते हैं। तो हमने इस ड्राइंग को भी एडजस्ट कर दिया है। अब ज़रा सा हम लोगों को M A for match property इसको सेलेक्ट करूंगा और ये सारे एक्चुअली ये ब्लॉक है, इसको हम एक्सप्लोड करते हैं। M A for match property and select, my god, ये सारे के सारे एक्सप्लोड हो गए हैं, ठीक है। ये सब हम आने वाले दिनों में देखेंगे और ये सब के सब हम लोग प्रिंट आउट कैसे करते हैं, अच्छे से यूनिफॉर्मली प्रिंट आउट कैसे करते हैं, ये सब के बारे में हम जानने वाले हैं, ठीक है। सो नेवर माइंड, ये हमारा परफेक्ट बैठ गया है। आप इन दोनों को डिलीट कर दीजिए। अभी तो हमारा ये मशीन ड्राइंग का पहला ही लेक्चर है, आगे हम देखेंगे। तो चलिए, ये हमने पूरी तरह से डायमेंशन डाल दिया और ये जो हमने मार्क लिया है वो हमारा, आप चाहो तो इसको एक्सप्लोर कर दो और ये हमारे लिए, अच्छा ये ग्रुप अनग्रुप करना होगा, ये ग्रुप कर दिया था हमने, ठीक है। तो आप इस तरीके से भी कर सकते हो, इस साइड भी लगा लेना है ऐसा चाहिए, लेकिन आजकल इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि हम लोग सिलेंडरिकल बॉक्स में रखते हैं। तो आप देखते हैं इसको प्रिंट आउट कैसे करेंगे। तो यहाँ पर देखिएगा, ये हमारा प्लॉट का एक साइन है, आप इस पर क्लिक कीजिए। आप चाहें ना तो इसका साइज कभी भी चेंज कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट देखिएगा तो यहाँ से हम लोगों को AutoCAD पीडीएफ और AutoCAD PDF high quality print आप इसको सेलेक्ट कीजिए। ये 2020 में आया हाई क्वालिटी प्रिंट, आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। और बाद में आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से ए थ्री ले लीजिए, ये हमारा है 420 297, इस, इसी को हमने सेलेक्ट किया था ना, आप इसी को सेलेक्ट कर लीजिए और सेंटर द प्लॉट पे जरूर क्लिक कीजिएगा, ठीक है, फिट टू पेपर कीजिएगा, नो प्रॉब्लम। अब देखते हैं और क्या होता है। यहाँ से आपको विंडो ले लेना है और जितना आप चाहो उतना कवर कर दो और यहाँ से ओके कर दो। दरअसल डायमेंशंस जो है हमारे आ, थोड़ा सा बाहर जा रहा है, तो आप इसको अंदर ही रख लें तो बेहतर होगा, नहीं तो क्या होगा फिर हम लोगों को गड़बड़ा जाएगा सब, है ना। आप इसको अंदर रखिए, नहीं तो दिखेगा नहीं। और ये जो टेक्स्ट है हम इसको ज़रा सा ऊपर कर देते हैं। हालांकि ये डेमो शीट था, हम इस पर प्रिंट आउट नहीं करने वाले हैं, बस मैं आपको प्रोसेस समझा रहा हूँ कि कैसे आप प्रिंट आउट कर सकते हो। चलिए, तो control P is the shortcut for plot, आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ से आप चाहो ये ले लिया AutoCAD PDF high quality print और आपको लेना है पेपर का साइज, आप ए थ्री का ले लीजिए, सेंटर द प्लॉट कीजिए, ये रहेगा विंडो। विंडो में जाने के बाद इतना से इतना तक हमने कवर कर दिया और यहाँ से आप चाहो ओके कर दो। अब ओके करने के बाद जहां पर सेव करना चाहते हो सेव पे, ये रहा हमारा एक, एक्चुअली ये तो बहुत छोटा हो गया, एक्चुअली ये हम लोगों का वन सेकेंड, इसको हम क्या करेंगे पोर्ट्रेट में ले लेंगे, ठीक है। इसको मैं क्लोज कर देता हूँ, कंट्रोल पी कर लेता हूं। कंट्रोल पी करने के बाद आप चाहें तो यहां से लैंडस्केप पे क्लिक कीजिएगा तो कि हम हम लोगों का परफेक्ट आएगा। हमारा पोर्ट्रेट में था सिलेक्टेड, इसलिए ये पोर्ट्रेट में आ रहा था। अभी हम क्या करेंगे, लैंडस्केप में ले लिया है, क्योंकि हमने ये शीट जो बनाया है वो लैंडस्केप पे बनाया है ना, तो यहाँ पर भी हम लोगों को लैंडस्केप सिलेक्टेड होना जरूरी है। आप यहाँ से ए थ्री का ले लीजिएगा, ओके, सेंटर द प्लॉट, और ये रहेगा हमारा विंडो। सो आप जाके हम लोगों का सही सलामत आएगा, ठीक है। ओके कर देते हैं, यहाँ से नंबर टू कर देता हूं। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि ये देखिए हमारा परफेक्ट शीट आ गया है। अब आप इसको कहीं भी लेके जा सकते हैं और प्रिंट आउट निकालवा सकते हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से आप जो है प्रिंट आउट करवा सकते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं everything is neat and clean, dimensions are looking very neat and clean, text are looking very neat and clean, dimensions what we have applied here are looking very nice. Ignore this one, क्योंकि हम जानते हैं कि इसका क्या साइज है, आप नहीं भी दिखाएंगे तो भी चलेगा, बट मैं शीट दिखा रहा था इसलिए मैंने यहाँ पर डायमेंशन दिखा दिया है। हालांकि एक्स्ट्रा जो है वो हमारा अनट्रिम्ड होता है। आप हो सकता है इसके साथ में आप लाएँ बाजार से, तो हमें जो ड्राइंग के लिए शीट तैयार करना होता है उसमें इस तरह का हमें छोटा मोटा काम करना ही पड़ता है, ठीक है। तो आई होप ये शीट लेआउट के बारे में हम लोगों को पूरी तरह से जानकारी हो गई होगी, है ना। किसी भी तरह से कोई दिक्कत आती है देन आप हमें कॉल करके पूछ सकते हो कभी भी, ठीक है। बहुत सारे तरीके और भी हैं, इसके बारे में हम आने वाले लेक्चर्स में बात करेंगे। अगले सेशन में हम लोग शुरुआत करेंगे कि हम मशीन्स बनाते कैसे हैं और एक एक पार्ट को हम डिटेल्स के साथ बनाएँगे। फिर आपको शीट में प्रिंट आउट कैसे करते हैं उसके बारे में भी बताएँगे। हालाँकि जो यहाँ पर दिया गया है लेआउट वन, लेआउट टू, यहाँ पर भी जाके आप शीट्स प्रिंट आउट कर सकते हो। राइट क्लिक कीजिए, आप न्यू लेआउट भी ले सकते हैं। हम इसके बारे में एक स्पेशल लेक्चर भी लेने वाले हैं, ठीक है। राइट क्लिक करके फ्रॉम टेम्पलेट भी चाहो तो यहाँ से शीट सेट्स में जा सकते हो। हालाँकि मैन्युफैक्चरिंग का अलग सा दिया गया है, यहाँ पे आप ओपन करिए A three size title block वगैरह सब कुछ है यहाँ पे। अगर आप जाइएगा तो एक बना बनाया शीट आपके सामने मिल जाएगा और आप अगर इसको सेलेक्ट करके एक्सप्लोर करते हो तो देख पाओगे कि यहाँ पर क्या-क्या लिखा हुआ है, ठीक है। ये सारी की सारी चीजें हमारे लिए दिया है AutoCAD ने, ठीक है। हम्म? और ये जो डॉटेड डॉटेड लाइन है ये हमारा प्रिंटिंग एरिया होता है। तो खैर इसके बारे में हम लास्ट में देखने वाले हैं, अभी बस मैंने बता दिया कि बाबा इस तरह से शीट हम लोग तैयार करते हैं। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you for this session, thanks for joining digital CADD solutions. Bye bye, good day, take care.